पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। पहला क्वेश्चन है कि जब हर एक पहिए के साथ अपघर्षण किया जाता है तो इनमें से किसे सतत द्रव्य के रूप में प्रयोग करना चाहिए? ऑप्शन आपका सामने है, जल, पैराफिन, जल के साथ समान मात्रा में पैराफिन, घुलनशील तेल। अगर आपको आंसर आता है तो फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए क्या राइट आंसर होगा, अन्यथा हम तो आपको बताएंगे ही। ऑप्शन नंबर सी, जल के साथ समान मात्रा में फेरा पैराफिन, ऑप्शन नंबर सी अगर आप लिए हैं तो करेक्ट आंसर, राइट आंसर, अन्यथा आप सुधार कर लें। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, भंगुर सामग्री की ग्राइंडिंग के लिए ढांचा प्रयुक्त है कौन सा भाई? संघन प्रक्रिया, खुला पहिया, उपयुक्त में से एक, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए, संघन पहिया, ऑप्शन नंबर ए। जिन जिन विद्यार्थियों को याद होगा उनका करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों संघन पहिया, करेक्ट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, निकाली गई सामग्री की राशि में ज़्यादा होती है क्या? ड्रिलिंग, रिमिंग, हनिंग, लेपिंग। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए, ड्रिलिंग। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर ए ड्रिलिंग लिए हैं उनका करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन को और ऑप्शन को बढ़िया से आप समझिएगा और याद कीजिएगा। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, ग्रिट आकार 600 सूचित करता है कि उसे के किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, स्थूल ग्राइंडिंग, मध्यम ग्राइंडिंग, महीन ग्राइंडिंग, बहुत महीन ग्राइंडिंग। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी, बहुत महीन ग्राइंडिंग। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर डी लिए हैं उनका करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों, अन्यथा याद करेंगे। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, फ्लैंज कपलिंग का व्यापक रूप से प्रयोग किस पर हैवी पावर ट्रांसमिशन के लिए किया जाता है? क्या है क्वेश्चन? फ्लैंज कपलिंग का व्यापक रूप से प्रयोग पर हैवी पावर ट्रांसमिशन के लिए किया जाता है। ऑप्शन आपका सामने है, किसी भी गति, जिसको बोलते हैं गति कोई बाधा नहीं हो, 1250 आरपीएम के नीचे की गति, तीव्र गति या फिर निम्न गति। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी, निम्न गति। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर डी चूज किए हैं उनका करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। बॉन्ड कितने प्रकार के होते हैं? बॉन्ड जो हमारा होते हैं कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, वी, बी, ई, सभी। क्वेश्चन में दिया है, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि बॉन्ड कितने प्रकार के होते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ कि बॉन्ड फाइव प्रकार के होते हैं, ठीक है। और ये आप आंसर दे दीजिए, इसका नीचे वाला जो आपका आएगा वो आपका कौन कौन सा होता है सारा मैं आपको बताऊंगा। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? पांच प्रकार के होते हैं, उनमें से कौन कौन होते हैं अगर इसमें से है आपको पता तो फटाफट आप लोग कमेंट कीजिए और बताइए क्या राइट आंसर होगा।
बॉन्ड कितने प्रकार के होते हैं? तो फाइव प्रकार के होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी सभी, यानी वी होते भी हैं, बी भी होते हैं और ई भी होते हैं। आइए इसका मैं डिटेल आपको दिखाता हूँ। ऐसे करेक्ट आंसर राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों, याद कीजिएगा। देखिए यहाँ पे बॉन्ड के बारे में बताता हूँ, फाइव होता है जो कौन कौन होता है याद कर लीजिएगा आप लोग। पहला है विट्रीफाइड बॉन्ड, इसे वी से प्रदर्शित करते हैं, सूचित करते हैं। दूसरा है सिलिकेट बॉन्ड, जिसको हम इसे एस से प्रदर्शित करते हैं। तीसरा है सैलाक बॉन्ड, जिसको हम ई से प्रदर्शित करते हैं। और चौथा है रेजिनाइट बॉन्ड, जिसको हम बी से प्रदर्शित करते हैं। और पांचवा है रबर बॉन्ड, जो कि हम आर से प्रदर्शित इसको करते हैं दोस्तों। यानी कितने प्रकार के हो गए? पांच प्रकार के, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि ग्राइंडिंग पहिया में वी चिन्ह किस प्रकार के बॉन्ड का प्रतिनिधित्व करता है? ऑप्शन आपका सामने है vitrified bond, silicate bond, shellac bond और ऑप्शन नंबर डी में है रेसिनाइट बॉन्ड। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी बी जो करता है रेसिनाइट बॉन्ड का करता है। करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि एक ही हील में ए एवं जेड ग्रेड से क्या समझते हो? ऑप्शन आपका सामने है, ए ग्रेड सबसे नर्म होता है, जेड ग्रेड सबसे कठोर होता है, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी उपयुक्त दोनों। ए ग्रेड सबसे नर्म होता है, जेड ग्रेड सबसे कठोर होता है। दोनों हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर यानी ऑप्शन नंबर सी इसमें हमारा करेक्ट आंसर है दोस्तों। जिनको याद नहीं होगा याद करेंगे। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है ग्रेन साइज से क्या तात्पर्य है? क्या क्वेश्चन है? ग्रेन साइज से क्या तात्पर्य है? ऑप्शन आपका सामने है, एक इंच लंबाई से ग्रेनों की संख्या, एक सेंटीमीटर लंबाई में ग्रेनों की संख्या, एक मीटर लंबाई में ग्रेनों की संख्या, इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? अगर आपको याद है तो फटाफट आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में। ऑप्शन नंबर ए, एक इंच लंबाई में ग्रेनों की संख्या, ऑप्शन नंबर ए। जिन जिन विद्यार्थियों को याद है उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर, बाकी विद्यार्थी अपना याद करेंगे। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है समांतर या टेपर बेलनाकार जॉब को किस ग्राइंडर द्वारा ग्राइंड किया जाता है? क्या है क्वेश्चन? समांतर या टेपर बेलनाकार जॉब को किस ग्राइंडर द्वारा ग्राइंड किया जाता है? ऑप्शन है pedestal, flexible, cylindrical, central lens. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा सिलेंड्रिकल। जिन जिन विद्यार्थियों को याद होगा वो भाई याद ठीक है, कमेंट कीजिए फटाफट, और नहीं जिनको याद है याद करेंगे। क्या राइट आंसर होगा? Cylindrical, option number C. चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया।
अगला क्वेश्चन है, सिलिकॉन कार्बाइड की क्या विशेषता है? ऑप्शन आपका सामने है, सख्त एवं भंगुर, नरम एवं चीमड़, अत्यंत कठोर, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए, सख्त एवं भंगुर। सिलिकॉन कार्बाइड की क्या विशेषता है? तो सख्त एवं भंगुर विशेषता उसका है। Option number A correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, एल्युमिनियम ऑक्साइड द्वारा बने हील में किस धातुओं को ग्राइंड कर सकते हैं? क्या क्वेश्चन है? एल्युमिनियम ऑक्साइड द्वारा बने हील में किन धातुओं को ग्राइंड कर सकते हैं? High speed steel, carbon steel, mild steel, उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, यानी हाई कार्बन स्टील भी, कार्बन स्टील भी और माइल्ड स्टील भी, तीनों हम लोग ग्राइंड कर सकते हैं। Option number D correct answer right answer दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों। अगर चैनल पर जो भी विद्यार्थी नए वीडियो को देख रहे होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, मोटरसाइकिल वाशर में प्रयुक्त स्प्रिंग है। मोटरसाइकिल साइकिल वाशर में प्रयुक्त स्प्रिंग है, यानी कौन सा है? तार स्प्रिंग, समतल स्प्रिंग, हेलिकल संपीड़न स्प्रिंग या फिर हेलिकल ऐठन स्प्रिंग। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा हेलिकल संपीड़न spring. Option number C correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, दो समांतर सॉफ्ट, दो समांतर सॉफ्ट किसके द्वारा जुड़ सकते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, क्रॉस हेलिकल गियर, सीधे spur gear, spiral gear, bevel gear gear. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी, सीधे spur gear. Option number B correct answer right answer याद रखिएगा, सीधे स्पर गियर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के गियर, क्वेश्चन क्या है, किस प्रकार के गियर सेट का उपयोग घूर्णी गति को रैखिक गति में तथा इसके विपरीत परिवर्तन के लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, थोड़ा सा मैं ऊपर नीचे करता हूं। <clears throat> चलिए नजर आ गया। ऑप्शन है bevel gear, hypoidal gear, spur gear, rack and pinion. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number D, rack and pinion. Correct answer right answer दोस्तों। चलिए क्वेश्चन को भी मैं दिखा दे रहा हूं और ऑप्शन भी आप देख लिए। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, सामान उठाने के लिए सर्वश्रेष्ठ टाई रस्सियां हैं कौन सा? मरीला रस्सियां, गांजा रस्सियां, कपास रस्सियां, तार रस्सियां। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए, मनीला रस्सियां। करेक्ट आंसर राइट आंसर। बहुत ही शानदार लाजवाब क्वेश्चन और आपके लिए भाई बहुत ही शानदार, मनीला रस्सियां याद रखिएगा। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, चेन क्रेन, हुक और स्टीम पाइप आदि बनाने में व्यापक रूप से प्रयोग किए जाने वाले पदार्थ कौन सा है? ऑप्शन आपका सामने है, पिटवा लोहा, आघात बर्ध ढलवा लोहा, तांबा, कच्चा लोहा। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए पिटवा लोहा। Option number A correct answer, right answer. चलिए जिनको याद होगा फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे भाई, जिससे आपको अंदाजा लगेगा कितना मेरा सही और कितना गलत हुआ, अपने आप अंदाजा लगा सकते हैं। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, क्रोबार लीवरेज देता है जिसमें भारी लोड को उठाया या हटाया जा सकता है, यह किससे बनाए जाते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, hexagonal steel bar, cast iron, wrought iron या फिर उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number A hexagonal steel bar. Option number A correct answer, right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, वी बेल्ट निम्न में से किससे ड्राइव के लिए उपयुक्त होती है? ऑप्शन आपका सामने है, open belt drive, cross belt drive, quarter twist drive, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number A open belt drive, open belt drive हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, जीव क्रेन का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन आपका सामने है, लोड को वर्टिकल उठाने के लिए, लोड को हॉरिजॉन्टल ले जाने, ले जाने के लिए, उपयुक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी। क्वेश्चन क्या था? जीप क्रेन का उपयोग किया जाता है लोड को हॉरिजॉन्टल ले जाने के लिए। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, चैन होस्ट का उपयोग किया जाता है, कहाँ पे उपयोग किया जाता है भाई? वर्कशॉप के, वर्कशॉप में मशीनों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में, मशीनों को फर्श पर धकेलने के लिए, उपयुक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं दोस्तों। तो क्या राइट आंसर होगा? Option number A chain hoist जो हमारा होता है वर्कशॉप में मशीनों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, वी बेल्ट का कोण होता है कितना? वी बेल्ट का कोण हमारा कितना होता है? ऑप्शन आपका सामने है, 40 डिग्री, 60 डिग्री, 75 डिग्री, 90 डिग्री। तो क्या राइट आंसर होगा? 40 डिग्री दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, बेल्ट ड्राइव में स्लिप का दोष होता है, इससे क्या प्रभाव होता है? ऑप्शन आपका सामने है, मशीन धीरे घूमती है, मशीन तेज घूमती है, दोनों पुलियों को गति अनुपात अलग टू होता है, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, दोनों पुलियों का गति अनुपात लगभग सेम टू होता है।
चलिए option number C correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, क्रॉस बेल्ट ड्राइव में दोनों सॉफ्ट आस, आपस में समांतर होती है। क्या है क्वेश्चन? क्रॉस बेल्ट ड्राइव में दोनों सॉफ्ट आपस में समांतर होती है। तो क्या राइट आंसर होगा? दोनों पुलियों का एक दिशा में घूमती है, दोनों पुलियां अलग अलग दिशा में घूमती है, समकोण पर चलती हैं, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी, दोनों पुलियां अलग अलग दिशा में घूमती हैं। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, फास्ट पुली उसे कहते हैं, फास्ट पुली उसे कहते हैं जिसे, ऑप्शन आपका सामने है, सॉफ्ट पर की द्वारा फिट रहती है, तेज घूमती है, स्वतंत्र चलती है, विभिन्न स्टेप्स है। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप लोग फटाफट कमेंट कीजिए, क्या राइट आंसर होगा? ऑप्शन नंबर ए, सॉफ्ट पर की द्वारा फिट रहती है। ऑप्शन नंबर ए, सॉफ्ट पर की द्वारा फिट रहती है। करेक्ट आंसर राइट आंसर। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, लूंज पुली उसे कहते हैं, यानी किसे कहते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, सॉफ्ट पर फिट है, जिस पर वी ग्रूव है, स्वतंत्र घूमती है, सॉफ्ट को पावर ट्रांसमिशन करती है। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी, स्वतंत्र घूमती है। ऑप्शन नंबर सी, लूंज पुली उसे कहते हैं जो स्वतंत्र घूमती है। Correct answer right answer option number C. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, दो सॉफ्टों को एक सीध में जोड़ा जाता है, बेरिंग, कपलिंग, ब्रैकेट, पुली, किसके द्वारा? तो ऑप्शन नंबर बी, कपलिंग के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी, दो सॉफ्टों को एक सीध में जोड़ा जाता है कपलिंग के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी पद्धति जनरेटिंग प्रक्रिया द्वारा गियर बनाती है? ऑप्शन आपका सामने है, hobbling, casting, punching, milling, milling. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number A, hobbling. Option number A hobbling हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, समांतर सॉफ्टों पर, समांतर सॉफ्टों पर पावर संचालन के लिए कौन से गियर प्रयोग होते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, bevel gear, helical gear, worm wheel, rack pinion. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number B, helical gear. जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर बी चूज किए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। बाकी विद्यार्थी जिनका गलत होगा अपना याद करेंगे और सुधार करेंगे। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे।
अगला क्वेश्चन है, सावित्रिक सार्वत्रिक युग्म किन दो सॉफ्ट को जोड़ने के लिए प्रयुक्त होता है? ऑप्शन आपका सामने है, जो दृढ़ युग्म का सरलतम प्रकार हो, जो पूर्णतः प्रतिबंध है, जिनमें पार्श्विक अपसरेखन हो, जिनके अक्ष किसी छोटे कण पर परस्पर काटते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी दोस्तों करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, जिनके अक्ष किसी छोटे कण को परस्पर काटते हैं उन्हें भाई सार्वत्रिक युग्म सॉफ्टों को जोड़ने के लिए प्रयुक्त होता है। Option number D correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि फ्लोअर से क्या तात्पर्य है? फ्लोअर से क्या तात्पर्य है? चलने वाला part, gear train, feeder, idle gear. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए चलने वाला पार्ट हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि लेथ मशीन में प्रयोग होने वाला कई गियरों के सेट को क्या कहते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, intermediate gear, gear train, bevel gear, इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number B gear train. जिन जिन विद्यार्थियों ने option number B gear train लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, गियर बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? गियर बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, ढलवा लोहा, छिप्र इस्पात, औजारी इस्पात, मृदु इस्पात। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number A cast iron ढलवा लोहा का, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि 90 डिग्री पर पावर प्रेषित करने हेतु कौन से गियर प्रयुक्त होते हैं? Bevel gear, helical gear, spur gear, rack एवं पिनियन गियर। तो कौन सा होगा दोस्तों? Option number A bevel gear. फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए भाई, बेवल गियर हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, गियर में पिच डायमीटर में दांतों की संख्या से भाग देने पर ज्ञात होता है। क्या ज्ञात होता है भाई? ऑप्शन आपका सामने है, पिच, मॉड्यूल, डिडेंडम, अडेंडम। तो क्या राइट आंसर होगा? Option number B moduling, option number B हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस पावर संचार पद्धति में की एवं कीवे की आवश्यकता होती है? ऑप्शन आपका सामने है, company, gear drive, bolt pulley drive या फिर सभी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number D all of these, यानी सभी।
कपलिंग भी होगा, गियर ड्राइव भी होगा और बेल्ट पुली ड्राइव भी होगा। तीनों हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर यानी ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ ऑल ऑफ these, तो हमारा correct answer option number D होगा दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, वेवल गियर का उपयोग तब होता है जब अक्ष हो अप्रतिच्छेदी, असमतलीय, समांतर, इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? इसमें जो हमारा है बेवल गियर्स का उपयोग तब होता है जब अक्ष हो, इसमें कोई जथी नहीं है इसलिए इनमें से कोई नहीं। आप बेवल गियर्स का उपयोग कभी भी कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। इसमें दोस्तों मैं बता देता हूं आपको कि बेवल गियर्स का उपयोग तब होता है, इनमें से जो आपको ऑप्शन दिया हुआ है ये तो दिया हुआ है कि इनमें से कोई नहीं, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि इसका प्रयोग उन दो सॉफ्टों के बीच पावर संचरण के लिए किया जाता है जिनके अक्ष पर एक्सिस एक ही तल में हो और आपस में काटते हैं। इन गियरों पर दांते सीधे तथा सर्पिल होते हैं। अप्रतिच्छेदी, असमतलीय तथा समांतर ये सब बेवल गियर से संबंधित ये जो नहीं है, ये दो जो तीनों हमारा है इससे संबंधित नहीं है, लेकिन इनका प्रयोग जो होता है उन दो सॉफ्टवेयर के बीच पावर संरक्षण के लिए किया जाता है जिनके अक्ष एक्सिस एक ही तल में हो और आपस में काटते हो, तो यही चीज हमारा होता है। और इन गियरों के दांते सीधे तथा सर्पिल होता है, वहां पे हम लोग उपयोग करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, रैक और पिनियन का उपयोग किसके लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, सर्कुलर मोशन से रेसिप्रोकेटिंग मोशन के लिए, वर्टिकल में हॉरिजॉन्टल में गति ट्रांसमिट करने के लिए, दो समांतर सॉफ्टों में गति ट्रांसमिट करने के लिए, उपयुक्त में से उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number A, circular motion से रेसिप्रोकेटिंग मोशन के लिए। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि किस प्रकार के जोड़ में पिघला हुआ सीसा प्रयोग होता है? किस प्रकार के जोड़ में पिघला हुआ सीसा प्रयोग होता है? ऑप्शन आपका सामने है, फ्लेजदार जोड़, कॉलर जोड़, प्रसार जोड़, सॉकेट तथा इस स्पगाट जोड़। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी सॉकेट एंड स्प्राइट ज्वाइंट के साथ में प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, किस तरह का बोल्ट आयताकार स्लॉट में फिट होता है? ऑप्शन आपका सामने है, क्वेश्चन को एक बार पढ़ लीजिए। किस तरह का बोल्ट आयताकार स्लॉट में फिट होता है? चौकोर bolt, hexagonal bolt, bolt, hook bolt. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए चौकोर बोल्ट। हमारा क्या राइट आंसर है? चौकोर bolt. Option number A correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, नरम इस्पात खंडों में अस्थायी संधियों को किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, बोल्ट तथा नट, वेल्डन, शीतलन, क्वथनांक। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों?
राइट आंसर हमारा होगा option number B, welding, welden जिसको बोलते हैं हिंदी में, वेल्डिंग, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, कौन सा एक स्टड का प्रकार नहीं है? कौन सा एक स्टड का प्रकार नहीं है? Set punch, cap punch, machine punch, bolt. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी बोल्ट, जो हमारा स्टड का प्रकार नहीं है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, ऑटोमोबाइल उद्योग में एक लॉकिंग साधन अधिकतर उपयोगी है। ऑटोमोबाइल उद्योग में एक लॉकिंग साधन अधिकतर उपयोगी है, क्या है? ऑप्शन आपका सामने है, castle nut, swan nut, ring nut, jam nut. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number A, castle nut. Option number A हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर। फटाफट आप लोग कमेंट कीजिए भाई, जिन जिन विद्यार्थियों को याद है वो फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे और बताएंगे। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, स्प्लिट पिन को किस प्रकार की लॉकिंग में लॉकिंग, लॉकिंग के लिए उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, groove nut, lock nut, swan nut, castle nut. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा castle nut, option number D. Question क्या था? स्प्लिट पिन को किस प्रकार के लॉकिंग में लॉकिंग के लिए उपयोग किया जाता है? तो कैसल नट का, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन देखिए, थोड़ा सा फिगर वाला है, ध्यान दीजिएगा। नट को पहचाने, यानी नट को पहचानना है कौन सा नट ये है। फिगर को आप लोग देख लिए होंगे, lock nut, castle nut, swan nut, groove nut. तो कौन सा नट है दोस्तों? Option number A, lock nut, option number A. ध्यान दीजिएगा, ये जो हमारा है लॉक नट है, option number A correct answer, right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि रिवेट्स चाबी को धारण करने हेतु किस शिकंजा का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, पाइप शिकंजा, हाथ शिकंजा, पिन शिकंजा, बेंच शिकंजा। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number B, correct answer, right answer, hand vice, हाथ शिकंजा जिसको बोलते हैं hand vice, option number B हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, चाबी खांचा काटने के लिए प्रयुक्त छेनी है यानी चीजल कौन सा है भाई? चपटी छेनी, अनुप्रस्थ छेनी, गोलमुख छेनी, हीरक अनी छेनी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, अनुप्रस्थ छेनी। चाबी खांचा काटने के लिए कौन सा प्रयुक्त छेनी है? तो अनुप्रस्थ छेनी, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि की एक अस्थायी फास्टनर है, इसका उपयोग किया जाता है।
ऑप्शन आपका सामने है, दो सॉफ्टों को जोड़ने के लिए, सॉफ्ट के धुरी के साथ लंब रूप में, सॉफ्ट धुरी के सीध में, दो गरारियों को जोड़ने के लिए। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। क्वेश्चन था कि की एक अस्थायी फास्टनर है, इसका उपयोग किया जाता है किसके लिए? सॉफ्ट धुरी के सीध में। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। ड्रिलिंग मशीन पर की जा सकती है, क्या किया जा सकता है भाई? ड्रिलिंग, ड्रिलिंग और हेक्सोइंग दोनों, हेक्सोइंग, फाइलिंग। क्या राइट आंसर दोस्तों? अगर आपको याद है कमेंट बॉक्स में फटाफट कमेंट कीजिए, जिससे कि आपको पता लगेगा कि कितना मेरा सही और कितना गलत हुआ दोस्तों। आइए दोस्तों, राइट आंसर हमारा होगा ड्रिलिंग। ड्रिलिंग मशीन पर की जा सकती है तो सिर्फ ड्रिलिंग की जा सकती है। Option number A correct answer right answer. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन डिवाइडर का प्रकार है? निम्न में से कौन डिवाइडर का प्रकार है? ऑप्शन आपका सामने है, अस्थायी जोड़ प्रकार का डिवाइडर, स्प्रिंग प्रकार का डिवाइडर, और तीसरा है स्प्रिंग प्रकार का डिवाइडर और अस्थायी प्रकार का डिवाइडर, ये फिर दोनों, और इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number C. Option number C हमारा करेक्ट आंसर है। निम्न में से कौन डिवाइडर का प्रकार है? तो स्प्रिंग प्रकार का डिवाइडर और अस्थायी प्रकार का डिवाइडर दोनों करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि मशीन की मरम्मत में निम्नलिखित में से क्या शामिल है? मशीन की मरम्मत में निम्नलिखित में से क्या शामिल है? सभी विकल्प जो ऑल ऑफ this दिया हुआ है, विखंडन, धोना और साफ करना, निरीक्षण करना। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number C. Option number C हमारा करेक्ट आंसर है, धोना और साफ करना। ये हमारा मरम्मत का, ये हमारे मशीन में शामिल होता है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, झटके या संघात को सहन करने के धातु के गुण को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? कठोरता, भंगुरता, तन्यता, चिमड़ापन। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप लोग को अगर याद है तो फटाफट कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कीजिए। तो राइट आंसर होगा हमारा चिमड़ापन, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, option number D correct answer right answer. चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, ट्वेल्व एम एम को इंच में बदलें। भाई बहुत ही शानदार क्वेश्चन, जवाब क्वेश्चन है, ट्वेल्व एम एम को इंच में बदलें। तो भाई फटाफट आप लोग इंच में बदल करके इसका राइट आंसर बताएं। आप लोग याद रखिएगा कि एक इंच बराबर हमारा होता है कितना होता है, 25.4 आपको पता होगा एम एम, ठीक है। तो एक एम एम बराबर कितना होगा दोस्तों, one by twenty four point four. तो आप लोग कर सकते हैं कि बारह एम बारह एम एम बराबर कितना होगा, तो ट्वेल्व गुने, चलिए फिर से इसको मैं दिखा देता हूँ, तो क्या करना है, ट्वेल्व गुने one by twenty five point four बराबर इतना सा भागा दे लीजिएगा, कट कुट कर लीजिएगा, तो आपका आंसर आएगा zero point four seven two inch. चलिए इसलिए कि इंच में पूछ रहा था, तो कौन सा हमारा मिल रहा है भाई, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि पाइप बेंडर टेम्पलेट का कार्य है क्या है, पाइप बेंडर टेम्पलेट का कार्य है क्या है, पाइप में ड्रिल करने के लिए सभी विकल्प जिसको ऑल ऑफ these बोलते हैं, मुड़े पाइप के रेडियस को चेक करना या फिर पाइप को मोड़ने के लिए। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों, राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, मुड़े पाइप के रेडियस को चेक करना पाइप बेंडर टेम्पलेट का कार्य है। Option number C correct answer right answer. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है ड्यूरेलियम किस धातु का मिश्र धातु है? ड्यूरेलियम भाई किस धातु का मिश्र धातु है? Nickel, silver, Monel metal, aluminium. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा aluminium. Option number D correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है लेथ के बाएं हाथ की ओर एक स्थिर इकाई है जिसका कार्य मुख्य मोटर में ड्राइव को कार्य तक संचारित करना होता है। तो क्या होता है भाई? Tool post, bed, head stock, tail stock. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number C head stock. Head stock correct answer right answer. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि कारखाने में बिजली से लगी आग के लिए क्या प्रयोग करते हैं? पानी, मिट्टी, सीटीसी अग्निशामक या फिर सभी विकल्प। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? बहुत ही शानदार और लाजवाब क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो याद रखिएगा option number C CTC, CTC अग्निशामक का प्रयोग करते हैं, ऑप्शन नंबर सी। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि ड्रिलिंग में अधिकतर किस प्रकार का टॉलरेंस प्रदान करता है? ड्रिलिंग में अधिकतर किस प्रकार का टॉलरेंस प्रदान करता है? इनमें से कोई भी नहीं, यूनिलेटरल, कंपाउंड, बाइलेटरल। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप लोग को अगर याद है तो फटाफट सही विद्यार्थी कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कीजिए और बताइए कि क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर हमारा होगा दोस्तों option number B unilateral. Option number B जिन जिन विद्यार्थियों ने चूज की है उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर, बाकी विद्यार्थी सुधार करेंगे और याद करेंगे। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है सीटीसी, सीटीसी फायर एक्सटिंग्विशर में सीटीसी का पूर्ण रूप क्या है, यानी पूरा नाम क्या है? ऑप्शन आपका सामने है copper tetra chloride, carbon tin chlorine, carbon tetra chlorine, carbon tetra chloride. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सही विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। सही विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए भाई, फटाफट आप लोग कमेंट कीजिए। Option number D CTC carbon tetrachloride, option number D correct answer right answer दोस्तों, कार्बन टेट्राक्लोराइड याद रखेगा सीटीसी का। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि कास्ट आयरन कौन सी भट्टी से बनाया जाता है? कास्ट आयरन कौन सी भट्टी से बनाया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, ब्लास्ट भट्टी, पुडलिंग भट्टी, एलडीएम भट्टी, क्यूपोला भट्टी। तो क्या राइट आंसर दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी क्यूपोला भट्टी। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर डी क्यूपोला भट्टी लिया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, एस्टन प्रक्रिया का उपयोग किसके उत्पादन के लिए किया जाता है? एस्टन ऑप्शन आपका सामने है, पिटवा लोहा, ढलवा लोहा, तांबा, उच्च गति इस्पात। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number A, option number A Easton प्रक्रिया का उपयोग जो है पीटवा लोहा के लिए उत्पादन के लिए किया जाता है। Option number A correct answer right answer. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि गैस वेल्डिंग में प्रवाह अवशेषों को हटाया जाना आवश्यक होता है अच्छी आकृति पाने के लिए, वेल्डर को सुरक्षा प्रदान करने के लिए, ड्रिलिंग से बचाने के लिए, जंग को रोकने के लिए। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, जंग को रोकने के लिए। उससे क्या होता है, हटाने के बाद प्रवाह अवशेष को हटा देने से जंग रोका जा सकता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन फिगर वाला है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। चित्र में दर्शाए गए नट के प्रकार को पहचाने। ये जो नट हमारा बना हुआ है कौन सा नट है, फिगर को देखिए और बताइए भाई कौन सा नट है। Slotted nut, castle nut, swarm nut, wing nut. चलिए भाई फिगर को भी मैं दिखा दे रहा हूँ फिर से एक बार आपको, और ये रहा option. Option number B castle nut, castle nut जिन जिन विद्यार्थियों ने लिए उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर भाई। बाकी विद्यार्थी सुधार करेंगे और याद करेंगे। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, फिर फिगर वाला है, ध्यान दीजिएगा। चित्र में दर्शाए गए मानक पाइप फिटिंग को पहचाने। ये पाइप फिटिंग जो हमारा है पहचान करना है, कौन सा है, ध्यान से देख करके बताइएगा। ऑप्शन मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे, देखिए। चलिए थोड़ा थोड़ा सब दिखाता रहा हूँ। चलिए Tree bounce, plug, reducer, elbow. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सही विद्यार्थी बताएंगे एल्बो। ये जो हमारा है चित्र में दर्शाया गया मानक पाइप फिटिंग को पहचानना है तो एल्बो है ये। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, पाइप को मोड़ने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? छेनी यानी चीजल को, पाइप बेंडिंग मशीन को, पेचकस को या फिर वाइस को। तो चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर होगा हमारा दोस्तों option number B, option number B pipe bending machine, pipe bending machine correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि धातु के निम्न में से किस गुण के कारण हम इसकी रोलिंग या पिटाई के द्वारा इसके आकार को बढ़ा सकते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, इलास्टिसिटी के कारण, प्लास्टिसिटी के कारण, मलेबिलिटी के कारण, तन्यता के कारण। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सही विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए। चलिए जिन जिन विद्यार्थियों को भाई याद है फटाफट कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कीजिए और बताइए कि क्या राइट आंसर होगा। बहुत ही लाजवाब और शानदार क्वेश्चन है सभी के। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, मैलेबिलिटी के कारण, मैलेबिलिटी के कारण। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, वेर्नियर कैलिपर में कौन छोटा होता है, एम एस डिवीजन या बी एस डिवीजन? क्या राइट आंसर होगा? बहुत ही शानदार क्वेश्चन। दोनों बराबर होते हैं, M S division, B S division या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा हमारा दोस्तों V S division, option number C V S division. याद रखिएगा, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, वजन में भार हथौड़ा निम्न में से कौन सा होता है? वजन में भार हथौड़ा निम्न में से कौन सा होता है? Sledge, claw, hand claw, hand का हथौड़ा, बॉल पिन हथौड़ा। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा स्लेज हथौड़ा, ऑप्शन नंबर ए। वजन में हमारा सबसे ज़्यादा होता है स्लेज हथौड़ा। चलिए option number A correct answer right answer. चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि नॉर्मलाइजिंग, नॉर्मलाइजिंग में शीतलन निम्न में से किस माध्यम से किया जाता है? पानी, भट्टी, वायु, तेल। किसके द्वारा किया जाता है भाई? फटाफट आप लोग आंसर दीजिए। नॉर्मलाइजिंग में शीतलन निम्न में से किस माध्यम से किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी वायु से। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर सी चूज किया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर। बाकी विद्यार्थी सुधार करेंगे और याद करेंगे। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, पाइपों को, पाइपों का अस्थायी जोड़ बनाने में किस युक्ति का प्रयोग किया जाता है? यूनियन का, इनमें से कोई भी नहीं, सॉकेट का, एल्बो का। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा यूनियन, ऑप्शन नंबर ए। पाइपों का अस्थायी जोड़ बनाने के लिए यूनियन का प्रयोग करते हैं, option number A correct answer, right answer. चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, लोहे का शुद्धतम रूप कौन सा है? Pig iron, cast iron, steel, wrought iron. तो सही विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Wrought iron, option number D. लोहे का शुद्धतम रूप कौन सा है? Wrought iron, option number D correct answer, right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, आकार के अधिकतम सीमा और आकार के न्यूनतम सीमा के बीच के अंतर को क्या कहते हैं? Low limit, high limit, tolerance, fit. बहुत ही शानदार क्वेश्चन है भाई, सही विद्यार्थी आंसर देंगे। क्या राइट आंसर होगा? Option number C, option number C tolerance. जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर सी टॉलरेंस लिया उनका करेक्ट आंसर, राइट आंसर। बाकी विद्यार्थी सुधार करेंगे और याद करेंगे भाई। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि क्वेश्चन पढ़ा देता हूँ, थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन है। आर्क वेल्डिंग के दौरान आर्क विकिरण और चिंगारी से वेल्डर की आंखें और चेहरे के सुरक्षा के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है। चलिए ऊपर कर देता हूं मैं। चलिए इतना आ जा रहा, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा कट रहा है इंग्लिश वाला। सुरक्षा जूते, वेल्डिंग हेलमेट, चिपिंग चश्मा, एप्रन। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number B welding helmet, option number B correct answer, right answer. Question को और ऑप्शन को बढ़िया तरीके से पढ़ेंगे और विद्यार्थी सभी विद्यार्थी याद करेंगे, इसलिए कि एग्जाम बहुत नज़दीक नज़दीक आ चुका है। जितने भी UPRVUNL का तैयारी करने वाले विद्यार्थी हैं तो भैया ध्यान से पढ़िए और रिवीजन करिए भी, सबसे ज़्यादा अभी जरूरी है आप लोग को रिवीजन। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, महीन घर्षण सामग्री का उपयोग करके किया गया एक परिशुद्धि परिष्करण प्रचालन है। क्या है भाई? लैपिंग, पंचिंग, कास्टिंग, ड्रिलिंग। तो क्या राइट आंसर होगा? सही विद्यार्थी आंसर देंगे। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए लैपिंग। महीन घर्षण सामग्री का उपयोग करने के करके किया गया एक परिशुद्धि परिष्करण प्रचलन होता है लैपिंग। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, मशीन के स्नेहन में किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? ऑयल कैन, इनमें से सभी, ऑयल गन, ग्रीस गन। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number B all of the, इनमें से सभी, यानी oil oil can, oil gun, grease gun, यानी सभी हमारा प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ ऑल ऑफ दी यानी सभी, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर। बाकी सब याद कर लीजिएगा आप लोग। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे।
अगला क्वेश्चन है, डिजिटल वर्नियर कैलिपर का वह भाग जो उसे दूसरों से अलग करता है क्या कहलाता है? Beam, vernier scale, LCD display, मुख्य स्केल। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number C, LED display. Question था कि डिजिटल डिजिटल वर्नियर कैलिपर का वह भाग जो उसे दूसरों से अलग करता है कहलाता है, क्या कहलाता है? तो एलसीडी डिस्प्ले कहलाता है। Option number C correct answer, right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि रख रखाव में निम्नलिखित में से क्या शामिल होता है? परीक्षण, सभी विकल्प, निरीक्षण, जांच। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी, यानी सभी विकल्प। रख रखाव में निम्नलिखित में से क्या शामिल होता है, यानी रख रखाव में क्या क्या हम लोग सावधानियां बरतते हैं। तो परीक्षण भी होना चाहिए, निरीक्षण भी होना चाहिए, जांच भी होना चाहिए, यानी all of these, option number B हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कपलिंग का एक प्रकार है? ऑप्शन आपका सामने है, सभी विकल्प, universal coupling, hook coupling, flange coupling. चलिए सभी विद्यार्थी कमेंट आंसर भाई, क्वेश्चन को पढ़िए और ऑप्शन को पढ़िए और फटाफट सभी विद्यार्थी बताइए क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, निम्नलिखित में से कौन सा कपलिंग का एक प्रकार है? तो सही विकल्प भाई universal coupling, hook coupling, flange coupling, तीनों हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर भाई, तीनों प्रकार होना चाहिए। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन परिशुद्धि मापन उपकरण है? Hexablade, prick punch, vernier caliper, grinder. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। क्वेश्चन क्या था? निम्नलिखित में से कौन परिशुद्धि मापन उपकरण है? तो vernier caliper, option number C हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि पाइप फिटिंग टूल्स के द्वारा निम्न में से कौन सी गतिविधि की जाती है? ऑप्शन आपका सामने है, ऑल ऑफ दीज, या फिर पाइपलाइन की फिटिंग, चूड़ी कर्तन, पाइप मोड़ना या टाइट करना। तो क्या राइट आंसर होगा? सभी विद्यार्थी बताएंगे भाई क्या राइट आंसर होगा, कौन सा गतिविधि की जाती है। क्वेश्चन को और ऑप्शन को पढ़ें और फटाफट सभी विद्यार्थी कमेंट बॉक्स में देंगे आंसर, जिससे कि आपको अंदाजा लगेगा कितना मेरा सही और कितना गलत हुआ दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर ए यानी all of these, all of these हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। पाइपलाइन की फिटिंग, चूड़ी कर्तन या फिर पाइप मोड़ना या टाइट करना, सभी गतिविधि की जाती है, यानी ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ ऑल ऑफ दिस, तो हमारा correct answer option number A होगा। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से क्या प्रिवेंटिव मेंटेनेंस का भाग है? स्नेहन, सभी विकल्प, सर्विसिंग, इंस्पेक्शन। क्या क्वेश्चन? इनमें से क्या प्रिवेंटिव मेंटेनेंस का भाग है? तो कौन सा है भाई? तो सही विद्यार्थी बताएंगे Option number B all of these, यानी स्नेहन भी है, सर्विसिंग भी है, इंस्पेक्शन भी है। तो ऑल ऑफ these हमारा ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, तो करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, पाइप फिटिंग में निम्नलिखित में से कौन से औजार का इस्तेमाल होता है? पाइप डाई, सभी विकल्प, पाइप वाइस, पाइप कटर। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? चलिए सही विद्यार्थी बताएंगे भाई क्या राइट आंसर होगा। Option number B all of these, सभी विकल्प। बहुत ही शानदार है ये सारा चीज़ याद रखिएगा भाई, ऑल ऑफ these सभी दिया हुआ है, यानी जो सभी हमारा इसमें से आंसर होगा और सभी ऑप्शन को याद रखना है। Pipe die, pipe vice, pipe cutter. तो कभी कभी होता है कि नहीं याद रहने पर अगर तीनों दिया हुआ रहता है तो गड़बड़ हो जाता है विद्यार्थी और गलत कर देते हैं, तो इसलिए गलत नहीं करना है, समझदारी से काम लेना है और सही आंसर मार के आना है। चलिए option number B all of these correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस गेज का प्रयोग संगमन भागों के बीच के अंतर के जांच करने के लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, wire gauge, feeler gauge, screw pitch gauge, sine bar. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सही विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। Option number B feeler gauge correct answer right answer. निम्नलिखित में से किस गेज का प्रयोग संगमन भागों के बीच के अंतर की जांच करने के लिए किया जाता है? तो फीलर गेज का प्रयोग किया जाता है। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा स्नेहन की एक विधि है? निम्न में से कौन सा एक स्नेहन का विधि है? ऑप्शन आपका सामने है, स्प्लैश फीड, ग्रेविटी फीड, सही विकल्प प्रेशर फीड। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑल ऑफ these. कौन सा स्नेहन का एक विधि है? तो याद रखिएगा स्प्लैश फीड का भी, ग्रेविटी फीड का भी, प्रेशर फीड का भी, तीनों हमारा यानी ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ ऑल ऑफ these, तो हमारा all of these correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे, सारा ऑप्शन वो याद रखिएगा भाई, कोई भी दे दे सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी लंबाई का एक इकाई है? Kilogram, newton, metre, kelvin. Question क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी लंबाई की एक इकाई है? तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा मीटर, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, मीटर, ऑप्शन नंबर सी। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, रोलर बेयरिंग में रोलर के रूप में निम्न में से कौन सा तत्व उपयोग नहीं किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, गोलाकार, इनमें से कोई नहीं, शंकु, बेलनाकार। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सही विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। Option number B none of these, यानी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन क्या था कि रोलर बेयरिंग में रोलर के रूप में निम्न में से कौन सा तत्व उपयोग नहीं किया जाता है?
तो भाई इसको याद रखिएगा। हम आपको बताते हैं कुछ चीज़ें कि इन बेरिंग में जो हमारा होता है, इन बेरिंग में संपर्क क्षेत्र बहुत कम होता है, इसलिए इसमें घर्षण भी कम होता है और रोलर बेरिंग के बॉल बेरिंग के समान होते हैं, परंतु इसमें गत गोलियों, गोली जो उसमें होता है, गोली के स्थान पर रोलर का प्रयोग किया जाता है। सही बेरिंग में क्या होता है कि गोलाकार गोली लगा हुआ रहता है, लेकिन इस पर क्या है, रोलर लगा होता है भाई, इसलिए इसमें ऑप्शन नहीं है, तो नन ऑफ these आपको दिया हुआ है। याद रखिएगा roller, R O double L E R roller हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, इसका आंसर होगा। बाकी इसमें का आंसर ऑप्शन नंबर बी है। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी ऊष्मा उपचार प्रक्रिया प्रयोग इस्पात में आंतरिक तनाव को कम करने और तन्यता को बढ़ाने के लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है। चलिए थोड़ा ऊपर ऑप्शन कर देता हूं मैं, हार्डनिंग, नाइट्राइडिंग, कैचिंग, एलिनिंग। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी हमारा correct answer right answer, annealing, option number D हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से ये निम्न में से क्या नट बोल्ट स्क्रू आदि के सपोर्ट में लगा होता है? कपलिंग, इनमें से कोई नहीं, वाशर की। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी वाशर। निम्न में से क्या नट बोल्ट स्क्रू आदि के सपोर्ट में लगा होता है? तो क्या लगा होता है भाई? सभी पे आप वाशर दे सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सामग्री का उपयोग ड्रिल बनाने के लिए किया जाता है? निम्नलिखित में से किस सामग्री का उपयोग ड्रिल बनाने के लिए किया जाता है? ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन को पढ़िएगा बढ़िया तरीके से थोड़ा। तो ऑप्शन है उच्च गति इस्पात का, मृदु इस्पात का, तांबा का, एल्युमिनियम का। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? क्या क्वेश्चन था, किस सामग्री का उपयोग ड्रिल बनाने के लिए, यानी option number A high speed steel, उच्च गति इस्पात का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, किसी भी जॉब पर मार्किंग करने के लिए प्रयुक्त होने वाले औजार कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? किसी भी जॉब पर मार्किंग करने के लिए प्रयुक्त होने वाले औजार को क्या कहते हैं? मापन औजार, इनमें से कोई भी नहीं, कर्तन औजार, मार्किंग औजार। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए, मापन औजार, measuring tools, option number A correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे।
अगला क्वेश्चन है, मशीनों की प्रतिदिन की जाने वाली देखभाल को यह कहते हैं, क्या कहते हैं भाई? ब्रेकडाउन मेंटेनेंस, इनमें से कोई भी नहीं, routine maintenance, preventive maintenance. Question को ध्यान दीजिएगा भाई, ऑप्शन फंसाने वाला है, ध्यान दीजिएगा। मशीनों के प्रतिदिन, यही ध्यान देना है, प्रतिदिन की जाने वाली देखभाल को कहते हैं, क्या कहते हैं भाई? सही विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही शानदार क्वेश्चन, लाजवाब क्वेश्चन है भाई। Option number C routine maintenance, option number C हमारा correct answer, right answer, routine maintenance भाई। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि डाई बनाई जाती है किसका भाई? डाई जो हमारा बनता है कार लो लो कार्बन स्टील का, इनमें से कोई भी नहीं, हाई कार्बन स्टील का, माइल्ड स्टील का। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? हाई कार्बन स्टील का डाई जो बनाया जाता है हमारा हाई कार्बन स्टील का, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, ट्विस्ट ड्रिल के कर्तन किनारे जाने जाते हैं, ऑप्शन आपका सामने है लिप्स, फ्लेक्स, फ्लूट, बेवेज। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number A. क्वेश्चन क्या था? ट्विस्ट ड्रिल के कर्तन किनारे जाने जाते हैं, लिप्स के नाम से जाने जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि एक प्रचलन जिसमें कम व्यास के छिद्र की साइजिंग तथा फिनिशिंग होती है कहलाती है, क्या कहलाती है भाई? Support facing, lapping, trepanning, boring. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? क्वेश्चन को और ऑप्शन को बढ़िया से पढ़िएगा ध्यान से और समझिएगा और आंसर दीजिएगा सभी विद्यार्थी फटाफट भाई। चलिए क्या राइट आंसर होगा? Option number B lapping, correct answer, right answer दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी लेपिंग कहलाती है भाई। कि निम्नलिखित में से किसमें न्यूनतम संकुचन छूट दी जाती है? ऑप्शन आपका सामने है पित्तल, एल्युमिनियम, ढलवा लोहा, इस्पात। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी ढलवा लोहा। जिन जिन विद्यार्थियों का आंसर याद होगा वो फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, जिससे कि आपका अंदाजा लगेगा कितना सही और कितना गलत मेरा हुआ दोस्तों। तो चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि खराद, जिसको बोलते हैं लेथ मशीन, कि एक इकाई जिसमें गति का चयन करने के लिए खराद, तर्कु तथा नियंत्रक लीवर लगे हो उसको क्या कहा जाता है? अग्रस्कंद, टेलस्टॉक, प्रभरण पेटी, काठी, जिसको कैरेज बोलते हैं। कैरेज को, कैरेज जो हमारा होता है उसको काठी भी बोलते हैं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? चलिए सही विद्यार्थी बताएंगे भाई क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए अग्र स्कंद, option number A correct answer, right answer दोस्तों।
चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि परिवेधक का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके ठीक करने के लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, वर्मा किए छिद्र के आकार व स्थिति के लिए, छिद्र के आकार व गोलाई के लिए, वर्मा किए गए छिद्र की परिष्कृति व स्थिति के लिए, वर्मा किए गए छिद्र की परिष्कृति व आधार के लिए। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, छिद्र के आकार व गोलाई के लिए। क्वेश्चन को और ऑप्शन को बढ़िया तरीके से पढ़िएगा, समझिएगा और याद कीजिएगा दोस्तों। क्वेश्चन क्या था? परिवेदक का प्रयोग निम्नलिखित में से किसे ठीक करने के लिए किया जाता है? तो छिद्र के आकार व गोलाई के लिए, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, किसी पदार्थ के गुणधर्म जिसके कारण भार को हटाने के पश्चात कोई भी पिंड अपनी मूल आकृति में लौट आता है तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? प्लास्टिकता, प्रत्यास्था, तन्यता, विकृति। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी, प्रत्यास्था। Option number B correct answer, right answer प्रत्यास्था दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न निम्नांकित में से किसमें द्रुत परिवर्तन यांत्रिक का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, मिलिंग मशीन, ब्रोच मशीन, अपघर्षण मशीन, स्वरूपन मशीन। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा संरूपण मशीन, ऑप्शन नंबर डी। निम्नांकित में से किसमें द्रुत परिवर्तन यांत्रिक का प्रयोग किया जाता है? तो संरूपण मशीन का प्रयोग किया जाता है, option number D correct answer, right answer. चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि किसी इंजन लेथ पर छोटे आकार के बेलनाकार वस्तु के इनमें से कहाँ स्थित किया जाता है? तीन चक जबड़ा पे, चार चक जबड़ा पे, या फिर कॉलेट पे, या संरूपण मशीन पे। तो क्या राइट आंसर होगा? कॉलेट पे, ऑप्शन नंबर सी कॉलेट पे, करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। सही विद्यार्थी जिनको याद नहीं होगा याद करेंगे, जिनको याद होगा फटाफट कमेंट कीजिए। बाहरी चूड़ी काटने में जिस औजार का प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? एठिन बर्मा, टेप, डाई, सिरा, भ्रमिकर्तन। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number C die, correct answer, right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि क्षरण रोकने व पिघले हुए धातु के स्थिर धात्विक दबाव को सहने हेतु जांच सांचे के लिए बालू में निम्न गुण होने चाहिए। क्या होना चाहिए भाई? शुष्क क्षमता, तापीय स्थिरता, अपरिवर्तनता, निस्सरणता। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, शुष्क क्षमता, करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि गियर टूथ को कठोर बनाने के लिए निम्न में से किस प्रक्रिया को सामान्यतः प्रयोग में लाते हैं? क्या क्वेश्चन है? गियर टूथ को कठोर बनाने के लिए निम्न में से किस प्रक्रिया को सामान्यतः प्रयोग में लाते हैं? तो क्या राइट आंसर होगा? Induction hardening, option number D हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों।
चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि यदि धातुएं तन्य हो और कर्तन गति ऊंच हो तो क्या होगा? ऑप्शन आपका सामने है, अविरत चिप बनते हैं, चिप रुक रुक कर बनते हैं, अविरत चिप संसक्त किनारे के साथ बनते हैं, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए, अविरत चिप बनते हैं। ऑप्शन नंबर ए, अविरत चिप बनते हैं। करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि पार्श्व के औजार फलक तथा भूसंपर्कन किसका पृष्ठ के बीच के कोण को इनमें से किस नाम से जाना जाता है? अवकाश कोण, नति कोण, कर्तन कोण, ओष्ठ कोण। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी, ओष्ठ कोण। Correct answer right answer. Question क्या था? पार्श्व के औजार फलक तथा भूसंपर्कन किसका पृष्ठ के बीच के कोण में कोण को इनमें से किस नाम से जाना जाता है? तो ओष्ठ कोण के नाम से जाना जाता है। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि किसी खराद का आकार इनमें से किसके द्वारा विनिर्दिष्ट किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है। ऑप्शन है कि मिलीमीटर में जॉब के अधिकतम लंबाई जिसे केंद्रों के बीच में रखा जा सके, खराद तल के ऊपर केंद्रों की ऊंचाई मापी जाती है, अधिकतम व्यास जिले तथा पथों के ऊपर घूर्णित किया जा सकता है, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number C. Option number C, अधिकतम व्यास जिले तल पथों के ऊपर घूर्णित किया जाता है, जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि जब हरिक पहिए के साथ अपघर्षण किया जाता है तो इनमें से किसे शीतक द्रव्य के रूप में प्रयोग किया जाना चाहिए? ऑप्शन आपका सामने है, जल, फेरा, पैराफिन, जल के साथ मात्रा में पैराफिन, घुलनशील तेल। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? क्वेश्चन को और ऑप्शन को बढ़िया तरीके से पढ़िएगा और समझिएगा और आंसर दीजिएगा। ऑप्शन नंबर सी, जल के साथ मात्रा में पैराफिन। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, इस्पात पर फास्फेट की पतली परत के लेपन की प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं? एनो, एनोडीकरण, पार्क राइजिंग, जस्ता चढ़ाना, उतापन टंकन। तो क्या राइट आंसर होगा? Parkerising. Option number B हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, टांका लगाना एक प्रक्रिया है, तो क्या बोलते हैं भाई? टांका लगाना एक प्रक्रिया है, तो क्या है? प्लास्टिक चादरों को जोड़ने की, पित्तल जस्ते का प्रयोग करते हुए कठोर टंकाई की, पित्तल में आवरण की, गलन द्वारा वहिक्षेप सेक्शन को जोड़ने की। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, पीतल जस्ते का प्रयोग करते हुए कठोर टंकाई की। Option number B correct answer right answer दोस्तों।
चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, आंतरिक अंतःपुच्छ के टेपर को इनमें से किसकी सहायता से मापा जा सकता है? ऑप्शन आपका सामने है, साइन बार, संयोजन सेट, स्लिप गेज और मानक बीमाओं की गेंदों, डायल गेज। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? स्लिप गेज और मानक बीमाओं की गेंदों, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि नासका त्रिज सहित एक टर्निंग औजार होता है, कौन सा भाई? बहुल बिंदु औजार, एकल बिंदु औजार, द्विबिंदु औजार, इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा? एकल बिंदु औजार, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों, एकल बिंदु औजार। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि ब्राउन एवं शार्प टेपर किसमें प्रयुक्त होते हैं? ब्राउन एवं शार्प टेपर किसमें प्रयुक्त होते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, lathe, shapers, drills, milling machine. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number D milling machine, option number D. Brown एवं सॉफ्ट टेपर किसमें प्रयुक्त होते हैं? तो मिलिंग मशीन में, ऑप्शन नंबर डी। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि किसी लेथ पर टू एम एम पिच की पेंच चूड़ी काटनी है, अग्रण पेंच की पिच सिक्स एम एम है, यदि तुर्क तर्कु गति साठ आर पी एम है तो अग्रण पेच की गति होगी, कितना गति होगा है? तो आप लोग बढ़िया तरह से इसको निकाल लीजिएगा और बनाइएगा। राइट आंसर हमारा होगा option number B twenty R P M, option number B हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि डायनोमीटर एक युक्ति है जिसका प्रयोग निम्न के मापन में किया जाता है। डायनोमीटर एक युक्ति है जिसका प्रयोग निम्न के मापन में किया जाता है। ऑप्शन क्या है? चिप थिकनेस रेशियो, धातु कर्तन के दौरान बल, कर्तन औजार का क्षय, कर्तन औजार का डिफ्लेक्शन। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी धातु कर्तन के दौरान बल, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि संरूपण यंत्र का आघात अढ़ाई सौ एम एम है, यदि प्रति मिनट तीस धुरन आघात करती है तो प्रचलन की कुल औसत गति क्या होगा? तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number C seven point five M M M metre प्रति मिनट है। ठीक है, option number C correct answer, right answer. ध्यान से पढ़िएगा, सेवन पॉइंट फाइव मीटर प्रति minute, option number C correct answer, right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि ब्लैकिंग प्रचलन में अनुरूपण कोण प्रदान किया जाता है। ऑप्शन आपका सामने है, डाई, पंच पर, पंच और डाई दोनों पर एकदम प्रदान नहीं किया जाता है। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा पंच पर, option number B, option number B हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। ब्लैकिंग प्रचलन में अनुरूप कोण प्रदान किया जाता है तो पंच पर होते हैं। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, फ्लाई कटर किस पर प्रयुक्त होता है? फ्लाई कटर किस पर प्रयुक्त होता है? ऑप्शन आपका सामने है, लेथ मशीन, शेपर, मिलिंग मशीन, उपयुक्त मशीन। तो क्या राइट आंसर होगा? मिलिंग मशीन भाई, option number C milling machine. Fly cutter किस पर प्रयुक्त होता है? तो मिलिंग मशीन पे होता है। अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे, वीडियो अगर अच्छा लग रहा है भाई, क्वेश्चन बढ़िया लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए फटाफट आप लोग, और शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे कि लेथ पर चढ़ाई के मशीनिंग हेतु किससे में पकड़ा जाना चाहिए? कोलेट चक में, तीन जबड़ा चक में, फेस प्लेट में, चार जबड़ा चक में। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा फोर जो चक में, यानी चार जबड़ा चक में। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक शेपर का हिस्सा नहीं है? शेपर का हिस्सा नहीं है। लेपर बॉक्स, रैम, औजार शीर्ष, क्रॉस स्लाइड। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number D cross slide. Correct answer, right answer. निम्नलिखित में से कौन सा एक शेपर का हिस्सा नहीं है? तो क्रॉस स्लाइड का नहीं है। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि किसी हिस्से के समानांतर रेखाओं को खुरचने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जा सकता है? ऑप्शन आपका सामने है, vernier calipers, divider, hermaphrodite calipers, चूड़ी गेज। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा hermaphrodite calipers, option number C हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि घिसाई पहिए में दरारों का पता लगाने के लिए अपनाई जाने वाली जांच है, कौन सा जांच है? एक्सरे जांच, रिंगिंग जांच, साबुन पानी जांच, कठोरता जांच। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा क्या होगा? सही विद्यार्थी फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और बताइए क्या राइट आंसर होगा। Option number D correct answer, right answer दोस्तों, कठोरता जांच, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि टेपर खराद विधि के कारण जमा हुआ टेल स्टॉक निम्न के लिए बेहतर समझा जाता है। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताइए क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन है आंतरिक टेपर, दीर्घ सिलेंडर टेपर, अति प्रवण टेपर, लघु टेपर। तो क्या राइट आंसर होगा? सही विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए, क्या राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर क्या होगा? सही विद्यार्थी बताएंगे भाई क्या राइट आंसर होगा सही।
Option number A, option number A आंतरिक टेपर हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों क्या होगा? आंतरिक टेपर। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि किसी सामग्री की श्रांति का प्रतिरोध निम्न द्वारा मापा जाता है। किसी सामग्री का श्रांति का प्रतिरोध निम्न द्वारा मापा जाता है। ऑप्शन आपका सामने है इलास्टिक सीमा, यंग्स मॉड्यूल, अंतिम तनन क्षमता, सहनशीलता। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी सहनशीलता सीमा। Option number D correct answer right answer. चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है वर्गाकार चूड़ियां अक्सर निम्न पर पाई नहीं जाती है। वर्गाकार चूड़ियां अक्सर निम्न पर नहीं पाई जाती है। क्या राइट आंसर होगा? ऑप्शन आपका सामने है बेंच को स्पिंडल, रेलवे सवारी युग्मक, मशीनी औजारों का आवरण तंत्र, चूड़ी काटने वाली खराद। तो क्या राइट आंसर होगा? सही विद्यार्थी फटाफट आंसर देंगे। ऑप्शन नंबर सी मशीनी औजारों का आरंभ आवरण तंत्र। Option number C correct answer right answer. Question क्या था? वर्गाकार चूड़ियों अक्सर निम्न पर पाई नहीं जाती है, मशीनी औजारों का आवरण तंत्र पे। ऑप्शन नंबर सी। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। ड्राइंग में सतही रुक्षता निम्न द्वारा परिलक्षित की जाती है। ऑप्शन आपका सामने है त्रिकोण, वृत्त, वर्ग, आयत। तो क्या राइट आंसर होगा? त्रिकोण। क्वेश्चन क्या था? ड्राइंग में सतही रुक्षता निम्न द्वारा परिचित परिलक्षित की जाती है त्रिकोण के द्वारा। Option number A correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा नाम रेती के ग्रेड का परिचायक नहीं है? अधम चिकनी रेती, फर्स्ट कट, सेकंड कट, चिकनी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा first cut. Option number A हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि मीट्रिक भी चूड़ियों का कोण निम्न होता है। मीट्रिक भी चूड़ियों का कोण निम्न होता है, कितना होता है? साठ डिग्री, पैंतालीस डिग्री, पचपन डिग्री, forty seven point five degree. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number A sixty degree. Correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि पी अंतराल की वर्गाकार चूड़ी की चौड़ाई होती है कितना? पी जो हमारा पिच है zero point two five P, zero point five zero P, zero point seven five P, one point five P. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सही विद्यार्थी फटाफट कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए। Option number B zero point five zero P यानी पिच हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे।
अढ़ाई सौ एम एम निम्न के बराबर हैं। <clears throat> अढ़ाई सौ एम एम निम्न के बराबर हैं, क्या होगा? 250 सेंटीमीटर, पचास, twenty five decametre, two point five metre, इनमें से कोई नहीं। यानी अढ़ाई पच्चीस सौ एम एम, पच्चीस सौ है, सॉरी हमसे अढ़ाई सौ बोला गया था, नहीं अढ़ाई पच्चीस सौ एम एम निम्न के बराबर हैं, यानी कितने के बराबर हैं, ये एम एम में दिया हुआ है, यहाँ पर सेंटीमीटर डेकामीटर में दिया हुआ है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन आपका सामने है, सही विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। आप याद रखिएगा कि एक सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर बराबर जो हमारा होता है दस एम एम होता है, और एक डेका एम, एक डेका मीटर बराबर होता है सौ एम एम, और एक एम एम बराबर होता है एक हज़ार एम एम, और पच्चीस सौ एम एम बराबर होता है अढ़ाई सौ सेंटीमीटर, यानी option number A correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, एक पास्कल जिसको पीए बोलते हैं दबाव की इकाई है और नियम के समतुल्य है कितना? वन न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, वन न्यूटन प्रति centimetre square, one newton M M square, इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number A one newton प्रति metre square, option number A correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि किसी कृत्यक को चिन्हित करने से पहले सतह पर अक्सर निम्न का लेप किया जाता है, कॉपर सल्फेट का, आयरन ऑक्साइड का, जिंक सल्फेट का, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा? सही विद्यार्थी आंसर देंगे, सही विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए। क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा दोस्तों option number A copper sulphate, option number A correct answer right answer copper sulphate. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि तीन टेम्पो के एक टेप सेट में क्या होता है? ऑप्शन आपका सामने है, निचले टेप के तली में अधिकतम टेपरित चूड़ियाँ होती है, दूसरे टेप के तली में अधिकतम टेपरित चूड़ियाँ होती है, टेपर टॉप के तली में अधिकतम टेपरित चूड़ियाँ होती है, इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? तीनों टेप के एक टेप सेट में option number C taper top के तली में अधिकतम टेपरित चूड़ियाँ होती है, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, टेपर टॉप के तली में अधिकतम टेपरित चूड़ियाँ होती है। चलिए अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि कावलों प्रबंधन के लिए निम्न का प्रयोग किया जाता है। कावलों पर बंधन के लिए निम्न का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन आपका सामने है वी एस डब्ल्यू, एकमी, बी एस पी, उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर जिनको जिनको याद है सही विद्यार्थी बताएंगे कि क्या राइट आंसर होगा। फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स कीजिए क्या राइट आंसर होगा। चलिए option number A B S W, option number A correct answer right answer दोस्तों।
चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि माइक्रोमीटर का वह हिस्सा जो माप के दाव का समकरण करता है क्या कहलाता है? एनविल, रैचेट, बैरल, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा? Option number B ratchet, correct answer right answer दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी रैचेट कहलाता है भाई। चलिए रैचेट करता है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी सामग्री एक लौह चुंबकीय सामग्री नहीं है? ऑप्शन आपके सामने है लोहा, निकल, जस्ता, कोबाल्ट। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और बताइए कि क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी जस्ता, करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। निम्न में से कौन सी सामग्री एक लौह चुंबकीय सामग्री नहीं है? तो जस्ता, ऑप्शन नंबर सी। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। गन मेटल में निम्न मौजूद होता है, कौन सा कौन सा मेटल मौजूद होता है भाई गन मेटल में? ध्यान रखिएगा, तांबा, टीन और जस्ता, एल्युमिनियम, जस्ता, टीन, सीसा, टीन और जस्ता, तांबा, टीन और मैग्नीज। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए, तांबा, टीन और जस्ता गन मेटल में मौजूद होता है। तांबा, टीन, जस्ता तीनों हमारा मौजूद रहता है दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी वेल्डन प्रक्रिया एक संगलन प्रक्रिया नहीं है? गैस वेल्डन, आर्क वेल्डन, प्रतिरोध वेल्डन, थर्मिट वेल्डन। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रतिरोध वेल्डन हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि वेंच बॉक के निम्न चूड़ियाँ होती है। वेंच बॉक के निम्न चूड़ियाँ होती है, यानी कौन सी चूड़ियाँ होती है भाई? बी एस डब्ल्यू, एकमी, गोल, बट्रेस चूड़ी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी बट्रेस चूड़ी, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है माइक्रोमीटर कैलिपरो डायल संकेतकों की शुद्धता की जांच निम्न द्वारा की जा सकती है। ऑप्शन आपका सामने है feeler gauge, slip gauge, ring gauge, plug gauge. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number B slip gauge, option number B slip gauge हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि सहनशीलता की द्विपक्षीय प्रणाली में सहनशीलता की अनुमति निम्न पर दी जाती है। ऑप्शन आपका सामने है वास्तविक अमाप के एक तरफ, अभिहित अमाप के एक तरफ, वास्तविक अमाप के दोनों तरफ, अभिहित अमाप के दोनों तरफ। तो क्या राइट आंसर होगा? ऑप्शन नंबर सी, वास्तविक अमाप के दोनों तरफ। क्वेश्चन क्या था एक बार थोड़ा देख लीजिए। सहनशीलता के द्विपक्षीय प्रणाली में सहनशीलता की अनुमति निम्न पर दी जाती है, यानी किस पर दी जाती है? वास्तविक अमाप के दोनों तरफ। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है फाइव एम एम से कम मोटाई की प्लेटों के वेल्डन के लिए किसके किनारों की क्या होती है भाई? ऑप्शन आपका सामने है। कोर्तलन की जरूरत नहीं होती, एकल वी अथवा यू खांचे के रूप में कोर्तलन किया जाना चाहिए, एक तरफ यू वी अथवा वी यू खांचे के रूप में कोर्तलन किया जाना चाहिए। अगला ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी में कि दोनों तरफ यू वी अथवा यू के यू खांचे के रूप में कोर्तलन किया जाना चाहिए। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number A, correct answer right answer, कोर्तलन की जरूरत नहीं होती। करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, ब्लैंक जर दिया हुआ है, किसमें रैम के प्रत्येक आघात में प्रेस के एक स्टेशन पर कर्तन तथा अकर्तन दोनों प्रचलन किए जाते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, साधारण डाई, कृत्यंक, प्रगामी डाई, बहुक्रिय डाई, संयुक्त डाई। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, बहुक्रिय die. Option number C correct answer right answer दोस्तों। कि वी ब्लॉक कार्यशाला में किस जांच के लिए उपयोगी है? <clears throat> वी ब्लॉक कार्यशाला में जांच के लिए उपयोगी है। ऑप्शन आपका सामने है, यहाँ पे नीचे में देखिए एक ऑप्शन छुप गया है, थोड़ा सा दिखा दे रहा हूँ मैं आपको। ऑप्शन है किसी बेलन की गोलाई की, सतह की दक्षता की, कार्यखंड की शंक्वाकारता जिसको बोलते हैं टेपर की, और ऑप्शन नंबर डी में है समतल सतह की वास्तविकता की। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? क्वेश्चन भी एक बार आप लोग देख लीजिए। राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए, किसी बेलन की गोलाई की। Option number A correct answer right answer दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन को ध्यान देते हैं। क्वेश्चन को बढ़िया तरह से पढ़िएगा और याद कीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, बेवेल प्रोटेक्टर उपयोगी है रेखीय मापन में, कोणीय मापन में, ऊंचाई मापन में, समतलता मापन में। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, समतलता मापन में। ऑप्शन नंबर डी। जिनको याद होगा फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और अपना अंदाज़ा लगाइएगा कितना मेरा सही और कितना गलत हुआ दोस्तों। तो चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, किसी मीट्रिक वर्नियर कैलिपर की न्यूनतम माप क्या है जिसके वर्नियर स्केल के 25 भाग मुख्य स्केल के 24 भागों के बराबर है। मुख्य स्केल एक भाग बराबर 0.5 होता है दोस्तों। तो चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर जो भी है फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कीजिए और बताइए कि क्या राइट आंसर होगा। तो राइट आंसर हमारा होगा दोस्तों option number C, zero point two M M. Correct answer right answer दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों।
चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि एक स्केल जिसके दो अंशांकन के बीच की दूरी उस अंशांकन के मान के समानुपातिक हो तो वह स्केल कहलाती है। क्या कहलाती है? ऑप्शन आपका सामने है, रेगुलर स्केल, रेखीय स्केल और रेखा स्केल, एक्टिविटी एक्टिविटी स्टैंड स्केल। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number B, liner scale यानी रेखीय scale. Option number B correct answer, right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, प्रायः सोल्डर का गलनांक होता है कितना? ऑप्शन आपका सामने है, ब्लो 450 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे या फिर बिटवीन 450 डिग्री सेंटीग्रेड से आपका 450 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? इसमें आपको ऑप्शन जो है दो ही ऑप्शन है, उसी में चूज करना है। कौन सा राइट आंसर होगा? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, 450 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे। Option number A correct answer, right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी विधि सोल्डरिंग की नहीं है? Furnace soldering, weld soldering, induction soldering, resistance soldering. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा option number B, weld soldering. Correct answer, right answer दोस्तों। चलिए याद कीजिएगा सभी विद्यार्थी। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, ब्रेजिंग प्रक्रिया में सामान्यतः उपयोगी फ्लक्स होता है sodium nitrate, silver nitrate, zinc chloride, borax. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सभी विद्यार्थी बताएंगे ऑप्शन नंबर डी, बोरेक्स। याद कर लीजिएगा, ब्रेजिंग प्रक्रिया में सामान्यतः उपयोगी फ्लक्स कौन सा होता है? तो बोरेक्स होता है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, सोल्डरिंग प्रक्रिया में उपयोग किए जाने वाले सोल्डर सामान्यतः मिश्र धातु के होते हैं। कौन से मिश्र धातु के होते हैं? लेड तथा ब्रॉस, टिन तथा लेड, आयरन तथा कार्बन, टिन तथा कॉपर। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, टिन तथा लेड। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस एक सोल्डर का कटना कठिन है? निकिल, कॉपर, सिल्वर, ब्रॉस। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा nickel. Option number A correct answer, right answer दोस्तों। चलिए क्वेश्चन को और ऑप्शन को बढ़िया तरीके से पढ़िएगा, समझिएगा और याद कीजिएगा आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग में कौन सी ज्वाला उपयोगी नहीं है? न्यूट्रल ज्वाला, नाइट्रोजन ज्वाला, ऑक्सीडाइजिंग ज्वाला, कार्बोराइजिंग ज्वाला। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी, नाइट्रोजन ज्वाला। ऑप्शन नंबर बी, नाइट्रोजन ज्वाला हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, कि ऑक्सी एसिटिलीन गैस वेल्डिंग में ऑक्सीजन पैदा की जाती है। ऑक्सी एसिटिलीन गैस वेल्डिंग में ऑक्सीजन पैदा की जाती है हवा के द्रवीकरण से, हवा के विद्युत अभिघटन से, जल के संदूषण से या फिर जल के द्रवीकरण से। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सही विद्यार्थी बताएंगे option number A, option number A हवा के द्रवीकरण से हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। ऑक्सीजन पैदा होती है हवा के द्रवीकरण से। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, एसिटिलीन सिलेंडर में सामान्यतः किस मात्रा में हो, गैस होती है? ऑप्शन आपका सामने है, देखिए पूरा ऑप्शन में दिखाता हूँ। क्वेश्चन को एक बार और थोड़ा सा पढ़ लीजिए आप। एसिटिलीन सिलेंडर में सामान्यतः किस मात्रा में गैस होती है? ऑप्शन आपका सामने है। चलिए ऑप्शन को देखिए और बताइए क्या राइट आंसर होगा। Five M three of gas at one point one point five M P A और seven point five M three of gas at one point five M P A और ten M three of gas one point five M P A और चौथा में है five M Q of gas at two point five M P A. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? एम पी ए जो हमारा पास्कल और एम थ्री जो हमारा दिया हुआ है मीटर क्यू होता है। तो क्या राइट आंसर होगा? Option number C one point five M P A दाव पर ten M three gas, option number C हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सी एसिटिलीन गैस वेल्डिंग एक प्रकार की प्रक्रिया है। कौन सी प्रक्रिया है भाई? ऑप्शन आपका सामने है, डिफ्यूजन वेल्डिंग, दाव welding, fusion welding, tip TIG welding. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर होगा हमारा option number C fuse welding. Option number C हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, फ्यूज वेल्डिंग। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, वाम हस्त लेफ्ट बर्ड जिसको बोलते हैं वेल्डिंग विधि इस नाम से भी जाना जाता है, यानी कौन से नाम से जाना जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, backward welding, forward welding, rightward welding, vertical welding. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number B forward welding. Correct answer right answer दोस्तों क्या होगा? फॉरवर्ड वेल्डिंग। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, एसिटिलीन की मात्रा से अधिक मात्रा में ऑक्सीजन मिलने पर ज्वाला बनती है। कौन सी ज्वाला बनती है? कार्बोराइजिंग ज्वाला, न्यूट्रल ज्वाला, ऑक्सीडाइजिंग ज्वाला, नाइट्राइडिंग ज्वाला। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी ऑक्सीडाइजिंग ज्वाला। करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, गैस वेल्डिंग में उपयोगी ऑक्सी एसिटिलीन गैस से उत्पन्न ज्वाला का उच्चतम तापमान होता है कितना? ऑप्शन आपका सामने है 1260 डिग्री सेंटीग्रेड, 2090 डिग्री सेंटीग्रेड, 2800 सेंटीग्रेड, 3200 सेंटीग्रेड। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी 3200 डिग्री सेंटीग्रेड हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि पिट फर्नेस का नाम भी कहा जाता है, यानी क्या कहा जाता है? Arc furnace, induction furnace, cupola furnace, crucible furnace. तो क्या राइट आंसर होगा? सही विद्यार्थी बताएंगे। अगर आपको याद होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जाइएगा और वहाँ पे फटाफट सही विद्यार्थी कमेंट कीजिए क्या राइट आंसर होगा। सही विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number D crucible furnace, option number D correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, कास्ट आयरन को गलाने के लिए सामान्यतः उपयोग में लाई जाती है, क्या लोग उपयोग में लाई जाती है? Pit furnace, cupola furnace, arc furnace, rotary furnace. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number B cupola furnace. क्या होगा दोस्तों? Option number B cupola furnace. Right answer correct answer भाई। चलिए सही विद्यार्थी याद करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, दावयुक्त वायु की जरूरी मात्रा वायु कक्ष से कपोला फर्नेस में द्वारों से होती होती हुई प्रविष्ट होती है, ये किसके द्वार कहलाती है? ऑप्शन आपका सामने है, लिम्बस, स्प्रू, तुइरेस जिसको टोटी बोलते हैं, राइजर। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी तुइरेस जिसको टोटी बोलते हैं, ऑप्शन नंबर सी हमारा correct answer right answer. Question को और ऑप्शन को पढ़िए और याद कीजिए, बहुत ही शानदार लाजवाब क्वेश्चन सारा क्वेश्चन है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि रॉट आयरन प्राप्त करने के लिए पिग आयरन को पुनः लगाया जाता है, किसमें लगाया जाता है भाई? क्यूपोला फर्नेस में, ब्लास्ट फर्नेस में, इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस में या फिर पुडलिंग फर्नेस में। तो क्या राइट आंसर होगा? सही विद्यार्थी बताएंगे भाई क्या राइट आंसर होगा। Option number D puddling furnace में है, पुडलिंग हुआ पडलिंग लिखा गया है, कोई दिक्कत नहीं है। Option number D puddling furnace में जो हमारा पुनः लगाया जाता है, करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, लो कार्बन स्टील की फोर्जिंग बनाने के लिए अत्यंत उचित तापक्रम होता है। 650 डिग्री सेंटीग्रेड, 850 डिग्री सेंटीग्रेड, 1100 डिग्री सेंटीग्रेड, 1300 डिग्री सेंटीग्रेड। तो क्या राइट आंसर होगा? ऑप्शन नंबर डी 1300 degree centigrade. Low carbon steel की फोर्जिंग बनाने के लिए अत्यंत उचित तापक्रम होता है 1300 डिग्री सेंटीग्रेड हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे।
अगला क्वेश्चन है, थोड़ा सा लॉन्ग है, देखिएगा, ध्यान दीजिएगा। स्टील बनाने की डुप्लेक्स प्रक्रिया संयोजन है कौन सा भाई? वेस ऑप्शन आपका सामने है, बेसिक बेसेमर तथा एसिड ओपन हर्थ प्रक्रिया का। ऑप्शन अगला को है कि एसिड बेसेमर तथा एसिड ओपन हर्थ प्रक्रिया का। अगला है हमारा एसिड बेसेमर तथा बेसिक ओपन हर्थ प्रक्रिया का। और अगला है बेसिक बेसेमर तथा बेसिक ओपन हर्थ प्रक्रिया का। इसमें देखिए सारे ऑप्शन जो हमारे हैं सभी एक ही ऑप्शन दिया हुआ है, ध्यान दीजिएगा इसमें मिस्टेक हुआ है, सारा ऑप्शन जो है एक ही है शायद। थोड़ा सा एक बार देख लिया जाए इस ऑप्शन को कि थोड़ा कहीं चेंजिंग है। बेसिक बेमेसर तथा एसिड ओपन अर्थ प्रक्रिया का, एसिड बेमेसर तथा एसिड ओपन हर्थ प्रक्रिया का दोनों तो सेम है। अगला देख लेता है कि एसिड बेसेमर तथा बेसिक ओपन हर्थ प्रक्रिया का। और अगला जो हम लोग देखते हैं एसिड, चलिए दो सेम है और दो अलग है, दो सेम है और दो अलग है, खैर कोई बात नहीं है, आप ऑप्शन नंबर सी ले लीजिए और ये जो दोनों सेम है वो हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर होगा दोस्तों। Option number C correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि कास्ट आयरन में कार्बन का प्रतिशत होता है कितना? Zero point one to zero point three, zero point three to zero point seven, zero point seven to one point seven, one point seven to four point five. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number D one point seven to four point five. Cast iron में कार्बन का प्रतिशत होता है वन पॉइंट सेवन से फोर पॉइंट फाइव तक। करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय मानक विनिर्देशों के अनुसार विनिर्देशित कास्ट आयरन एफ जी 200 का अर्थ होता है क्या? एफ जी 200 का अर्थ पूछा जा रहा है तो क्या होगा? ऑप्शन यहाँ पर देख लीजिए थोड़ा। ऑप्शन है 2% कार्बन का अंश, व्हाइट कास्ट आयरन जिसकी वी एच एन संख्या 200, और अगला है हमारा कि न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर प्रति ग्रे कास्ट आयरन जिसकी उच्चतम संपीड़क सामर्थ्य दो सौ, दो सौ न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर मिलीमीटर स्क्वायर। तो अगला ऑप्शन है कि 200 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर प्रति ग्रे कास्ट आयरन जिसकी न्यूनतम तनन सामर्थ्य 200 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सही विद्यार्थी क्वेश्चन को और ऑप्शन को बढ़िया तरीके से पढ़ेंगे और बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी। थोड़ा क्वेश्चन भी मैं एक बार आपको दिखा दे रहा हूँ, काफ़ी लेट हो चुका था पढ़ने में। भारतीय मानक विनिर्देशों के अनुसार विनिर्देशित कास्ट आयरन एफ जी 200 का अर्थ क्या होता है? तो याद रखिएगा चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि स्टील जिसमें 0.15% तक कार्बन होता है कहलाता है, क्या कहलाता है? Mild steel, dead mild steel, मध्यम कार्बन स्टील, उच्च कार्बन स्टील। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number B, dead mild steel. जिसमें स्टील जिसमें 0.15% तक कार्बन होता है कहलाता है क्या? Dead mild steel. Option number B correct answer right answer दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है सभी प्रकार के स्टील के लिए निम्न क्रांतिक क्रिटिकल बिंदु है कितना? 600 डिग्री सेंटीग्रेड, 723 डिग्री सेंटीग्रेड, 913 डिग्री सेंटीग्रेड, 1143 डिग्री सेंटीग्रेड। तो क्या राइट आंसर होगा? 723 degree centigrade. Option number B हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि कास्टिंग के लिए ऊष्मोपचार जिसको बोलते हैं हीट ट्रीटमेंट प्रक्रिया कहलाती है, क्या कहलाती है? ऑप्शन आपका सामने है नॉर्मलाइजिंग, एनीलिंग, टेम्परिंग, हार्डनिंग। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Option number A normalising. Option number A normalising हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए करेक्ट आंसर है भाई। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी केस हार्डनिंग प्रक्रिया नहीं है? नहीं है, ध्यान दीजिएगा। ऑप्शन आपका सामने है नॉर्मलाइजिंग, कार्बोराइजिंग, शाइनाइजिंग, नाइट्राइडिंग। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। क्या है? Normalising. Option number A correct answer right answer. चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय मानक के अनुसार टॉलरेंस का ग्रेड है कितना? 6, 8, 16, 18। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा 18। Option number D correct answer right answer दोस्तों। भारतीय मानक के अनुसार टॉलरेंस का ग्रेड होता है 18, 18, करेक्ट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है बीमा की उच्च गति सीमा, बीमा की उच्च गति सीमा और निम्न सीमा का अंतर कहलाता है क्या? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिए। बीमा की उच्च सीमा और निम्न सीमा का अंतर कहलाता है क्या? ऑप्शन आपका सामने है। चलिए दोनों नजर आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन और ऑप्शन दोनों। बेसिक आकार, फिट, वास्तविक आकार और टॉलरेंस। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सही विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी टॉलरेंस। क्या होगा right answer? Option number D tolerance, correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि 25 mm के केसल नट में स्लॉट होते हैं कितने? 4, 5, 6, 8। क्वेश्चन 25 mm के केसल नट में स्लॉट होते हैं कितने होते हैं? तो 6 होते हैं। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी। चलिए फटाफट वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया। अगला क्वेश्चन है, ऑटोमोबाइल उद्योग में एक लॉकिंग साधन अधिकतर उपयोगी है, castle nut, saw nut, ring nut, jam nut. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सही विद्यार्थी फटाफट कमेंट में कमेंट कीजिए क्या राइट आंसर होगा। Option number A castle nut, correct answer right answer दोस्तों। क्या है answer? Castle nut, correct answer right answer दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि नट के अभिकल्पन में महत्वपूर्ण बीमा होती है, pitch diameter, inside diameter, outside diameter, height. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? Height, option number D. Question और ऑप्शन को बढ़िया से पढ़ करके फटाफट सब लोग आप लोग कमेंट बॉक्स आंसर दीजिए क्या राइट आंसर होगा, जिससे कि अंदाजा लगेगा कितना मेरा सही और कितना गलत हो रहा है। नट के अभिविकल्पन में महत्वपूर्ण बीमा होती है height, option number D, correct answer right answer. चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि एक हेक्सागोनल, एक हेक्सागोनल नट जो सौ कट हाफ वे हो कहलाता है क्या? Saw nut, castle nut, lock nut, groove nut. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सही विद्यार्थी बताएंगे। तो राइट आंसर हमारा होगा option number A, saw nut, correct answer right answer दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि रेप ड्राइव के लिए, रेप ड्राइव के लिए पुली में ग्रुप का कोण सामान्यतः होता है कितना? तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री, पचहत्तर डिग्री। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी पैंतालीस डिग्री हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है वी वेल्ड का इंक्लूडेड कोण होता है कितना? दस से बीस डिग्री, बीस से तीस डिग्री, तीस से चालीस डिग्री, चालीस से साठ डिग्री। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा वी वेल्ड का ऑप्शन नंबर सी, तीस डिग्री से चालीस डिग्री हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि सॉफ्ट के हंड्रेड एम एम व्यास के लिए फ्लेंज कपलिंग में बोल्ट की संख्या होती है कितना? दो, चार, आठ, दस। तो क्या राइट आंसर होगा? चार, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। सॉफ्ट के सौ एम एम व्यास के लिए फ्लेंज कपलिंग में बोल्टों की संख्या होती है चार। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सी बेरिंग एंटी फ्रिक्शन बेरिंग नहीं है? एंटी फ्रिक्शन बेरिंग नहीं है निम्न में से। चलिए ऑप्शन आप देखिए, ऑप्शन है general bearing, bearing, roller bearing, needle bearing. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा general bearing, correct answer right answer option number A. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है लेथ का आधार बना होता है माइल्ड स्टील का, एलॉय स्टील का, पिग आयरन का या फिर चिल्ड कास्ट आयरन का। क्या राइट आंसर होगा? सही विद्यार्थी आंसर देंगे। जिनको जिनको याद होगा फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और बताइए क्या राइट आंसर होगा, जिससे कि आपका अंदाज़ा लगेगा कितना मेरा सही और कितना गलत हो रहा है। और वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल पे जो भी नए विद्यार्थी होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फटाफट सही विद्यार्थी क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर होगा हमारा option number D, chilled cast iron. Option number D हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, लेथ केंद्रकों पर दिया गया टेपर शंक्वाकारता कहलाती है। क्या कहलाती है? Chapman taper, Morse taper, sharp taper, brown taper. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? सही विद्यार्थी बताएंगे option number B, Morse taper. Option number B हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। क्वेश्चन को और ऑप्शन को भाई बढ़िया तरीके से पढ़िएगा और सही विद्यार्थी आंसर याद कीजिएगा। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, मिनरल का उपयोग किया जाता है। मिनरल का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन आपका सामने है, भारी काचखंड में, पतले काचखंड में, खोखले काचखंड में, विकेंद्रीय काचखंड में। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, खोखले काचखंड में। मिनरल का उपयोग किया जाता है खोखले काचखंड में। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि लेथ केंद्रकों के बीच का कोण होता है कितना? लेथ केंद्रकों के बीच के कोण होता है कितना भाई? पंद्रह डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री। तो क्या राइट आंसर होगा? फटाफट भाई सही विद्यार्थी बताइए क्या राइट आंसर है। राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, साठ degree. Option number D correct answer, right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, लेथ के स्पिंडल की गति होती है। ऑप्शन आपका सामने है, गुणात्मक श्रेणी क्रम में, ज्यामितीय श्रेणी क्रम में, हरात्मक श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में। तो स्थिति स्थितिक श्रेणी क्रम में ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, सॉरी भाई। चलिए ऑप्शन नंबर डी है स्थिति की श्रेणी क्रम में। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी, ज्योमेट्रिकल, जिसको प्रोग्रेशन बोलते हैं, ज्यामितीय श्रेणी क्रम में। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि शीघ्र सेटिंग तथा वास्तविक सेटरिंग के लिए उपयुक्त चक है कौन सा? Three jaw universal chuck, four jaw chuck, collet chuck, magnetic chuck. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा कॉलेट चक, ऑप्शन नंबर सी। शीघ्र सेटिंग तथा वास्तविक सेंटरिंग के उपयुक्त चक होता है कौन सा? कॉलेट चक। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों।
चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि चूड़ी बनाने के लिए परिवर्तनीय गियर का अनुपात क्या होगा जब चूड़ी का पिच थ्री एम एम तथा लीड स्क्रू का पिच सिक्स एम एम हो। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number A one by two. Option number A one by two हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी याद कर लेंगे। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, किसी काटखंड के व्यास को कम करना हो जब दी गई सतह पर बहुत सक्रिय हो तब यह प्रचालन कहलाता है। क्या कहलाता है भाई? ऑप्शन आपका सामने है, boring, grooving, chamfering, tempering, turning. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा ग्रूविंग। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि पार्टिंग ऑफ टूल के कर्तन किनारे की मोटाई होती है कितना? पार्टिंग ऑफ टूल के कर्तन किनारे की मोटाई कितना होता है? तीन से बारह एम एम, आठ से बीस एम एम, दस से तीस एम एम, बारह से पैंतीस एम एम। क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए, तीन से बारह M M. Option number A हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि दो मीटिंग सतहों के बीच क्लियरेंस जांच की जा, जाती है। ऑप्शन आपका सामने है, स्नैप गेज से, ऑप्टिकल गेज से, फिलर गेज से, वायर गेज से। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? क्वेश्चन पढ़ लीजिए। दो मीटिंग सतहों के बीच क्लियरेंस की जांच की जाती है तो क्या राइट आंसर होगा? फटाफट सही विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। Option number C, feeler gauge से। किससे जांच हम लोग करते हैं? तो फीलर गेज से। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए आज का क्लास यहीं पे समाप्त होता है। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए भाई जय हिंद, जय भारत दोस्तों, बाय बाय। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए थैंक यू बच्चों, बाय बाय। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।